नमस्कार गुल मॉर्निंग राम राम हिंदुस्तान सुभा क्याट बज़ी वालिक है और वक्त पोचला है आपके पसंदिन्दा मॉर्निक चो राम राम हिंदुस्तान का मैं आपके साथ सो निकसे नमस्कार और मैं हूँ आपके साथ सचिंदुबे राम राम हिंदुस्तान में आपको बताएंगे वो चार बड़ी खबरे जिस पर रहने वाली है से इंदुस्तान की नजर तो चलिए आपको दिखाते हैं आकिर वो कौन सी चार बड़ी खबरे रहने वाली है सबसे पहली खबर मैं आपको बताऊंगा जो यहां रामरा में दोस्तान में सबसे पहले बात होगी ज़ारखंड सीम हिमन सुरेन पर एडी के शुकंजे की खनन गोटाले में पूस्ता शुकले एडी नेस सीम हिमन सुरेन को समन भी जा है आज राची में एडी रफटर में उनकी पेशी है अरकि जएमें के निताओं के हवाले से खबर है कि सुरेन आज एडी रफटर नहीं जाने वाले हैं वही समन के बाद से सियासी वार पलट वार का दौर भी अब शुरू हो गया है समन पर क्यों हो रही है सियासत कहां तक जुड़े हैं गोटाले कितार पूरी खबर आपको हम ग्राउंड से बताएंगे पूरी रिपोर्ट आपको दिखाएंगे लेकिन आप दूसरी खबर राम राम हिंदुस्तान की जानिए मेरी सयोगी सौनिका से सौनिका राम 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 सचिन, राम राम हिंदुस्तान राम राम हिंदुस्तान में दूसरी खबर उप्चिनाव के रण की है देश के छे राज्यों की साथ विधानसवा सीचों पर आज उप्चिनाव हो रहा है साथ विधानसवा सीचों पर उप्चिनाव के लिए कड़ी सुरक्षा के भीच वोटिंग जा रही है उप्चिनाव के नतीजे 6 नवंबर को आएंगे किस सीच पर कौन है भारी यसनाव 2024 से पहले स्याक्षी दलो का ट्रेस्ट इस बात पर भी हम करेंगे और पूरी खबर हम आपको बताएंगे लेकर राम राम इंदुस्तान में तीसरी खबर के लिए सीजारू करते हैं मेरे सजयोगी रोहित का राम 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 जौनिका, राम राम इंदुस्तान, तीसरी बड़ी खबर राम राम इंदुस्तान में जानिए देखिए दिल्ली NCR में प्रदूशन का स्तर बहुत जादा उसमें गिरावट दर्स की गई है कही न कहीं ये डराता भी है चौकाता भी है दिल्ली NCR के कई लाकों में AQI, Air Gold Index 800 के पार हो चुका है परस्तिया बहुत कंभीर है, नौईडा की हालत वैसी है, गाजियाबाद की हालत वैसी है और आप देखिए पराली एक बड़ा विश है जब दिल्ली NCR में धुंद चा जाती है स्मोग आ जाता है, इसको लेकर अब हरियाडा और पंजाब सरकार भी आमने सामने आ चुके है आरपार के मूड में आ चुके है, आपके शहर, आपके इलाके का AQI क्या है बताएंगे आपको लेकिन जल्दी से चौथी खबर जानिए, सहियों की मिनाक्षी से, मिनाक्षी राम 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 रोहित और राम राम जेन दुसान के सबी दश्रकों को मेरी तरफ से और इसके साथ आईए चौथी बड़ी खबर जान लेते हैं जो कि पाकिस्तान यानि की पियोके से जड़ी हुई है, अब पियोके में रहने वाले लोग पाकिस्तानी सेना की कुरूरता के खिलाफ आवाज उछाने लगे हैं, आजादी की मंग करने लगे हैं और उन्हें साथ मिल रहा है हिंद के ज़ानों का, ऐसे में जल्द ही पाकिस्तान की कुरूरता का अंति करने की तैयारी है, वो कर ली गई है, इसका पूरा ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया गया है, और पियोके में भी अब तिरंगा फहराने की तैयारी कर ली गई है, इस खबर का पूरा विशलेशन इस स्टूडियो का कर लेते हैं कि हिमाचल में चुनावो की तारीखों का एलान पहले हो चुका लेकिन आज गुचुरात के चुनावो की तारीखों का एलान होगा मिनाक्षी लगातार हमारे साथ गावर्ण सिरोंपर मौझूद है मिनाक्षी अब इंतजार है आज 12 भचने का ELECTION COMMISSION PRESS CONFERENCE करेगा और आज चुनाव की तारीखों का ऐलान भी संभव है बिल्कुल सचिन देखिए जब से पहले आपको मैं बताओं क्यूंकि देखे कल ये उम्मीद की जा रही थी कि दो तारीख को ही जो चुनाव की तारीखे हैं गुजरात के लिए उसका ऐलान हो जाएगा लेकिन मौरवी में जुसरक का दर्दनाख दुखत घटना हुई उसके बाद राज के शोक का ऐलान किया गया था और ऐसे में इस तारीख को माना गया कि आगे बढ़ा कर आज चुनाव आयों की उरसे प्रेस कॉन्फरेंस करके चुनाव की तारीखों का एलान सचुन कर दिया जाएगा सभी राजनितिक दल जो नेता है दिगजनेता तमाम राजनितिक पाच्चियों के वो इंतजार कर रहे थे क्योंकि तारीखों के एलान के साथ ही आच्वार सहीता लग जाएगी और इसके साथ ही आपको गुजरात में वार पलट वार का दौर भी शुरू होता नजर आएगा बड़े बड़े नेता बड़े बड़े चहरे आपको गुजरात के रण में उत्रे नजर आएंगे तो आपको ना केवल कॉंग्रेस ना केवल बीजेपी बलकी जो हमादमी पार्टी है देगी शुरूआत से हम देख रहे हैं किस तरह से उचुनावी प्रचार भी यहां पर कर रही है तो वो भी आपको यहां के रण में नजर आएगी लोगों से में लगातार बाच्वीत कर र हैं उसी दिन गुजराच चुनाव के नतीजे भी आ जाएगा हला कि पिछले चुनाव क्या बात करेंगे 2017 में जब चुनाव हुए थे तो 18 दिसंबर को जो चुनाव के नतीजे हैं वो आज आए थे लेकिन इस बार 8 दिसंबर को अलगि पिछली बार भी हिमाचल और गुज गुजराच से लगातार वहां की राजज़िती में क्या कोच चल रहा है उसमें नजर उनकी बनी हो गया है हिते अनब तारिकों का एलान होने जा रहा है गुजराच में कैसी हल चल अब आप देख रही हैं सबी दल सोनी का या पर इन तारिकों का इंतजार लगब लगब काफी एक महीने से कर रहे थे क्यूंकि एक महीने पहले ही सारे दलों की तैयारिया पूरी हो चुकी थी आमादमी पाटी हो या बीजेपी हो वो अपनी यात्रा 182 सीटों में कम्प्लीट कर चुके कॉंग्रेस भले मेदान में कही दिख नहीं रही हो एक जगा उन्होंने सीदे तोर पर कहा कि गाओ गाओ जाकर आप लोग को बर्गलानी की कुसिस की जा रही है लेकिन आपको संबल कर रहना है तो आप सोच सकते कि कही ना कही कॉंग्रेस भी है मैदान में ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से सिर्फ हामादमी पाटी और बीजेप करती नजर आती है हला कि आज 12 बचते ही आचार सहीता लग जाएगी उसके बाद यहां पर जो एक बड़ी हलचल जो वो निशित आपर दिखेगी तीनों दलों की तरफ से एक स्टेटमेंट जो वो सामने आ जाएगा चुनावायों की प्रेस कॉन्फरेंस के बाद कि वो कित उसके बाद कॉंग्रेस के तमाम सभी सीटों पर उमेद्वारों का ऐलान जो हो जाएगा आज से बीजेपी के तमाम 182 उमेद्वारों की चैन प्रक्रिया के लिए समन्वाय समीति की बैटक जो वो सुरू हो जाएगी ग्रीमंतरी अमित्सा खुद युजरात में मौजूद उनकी अध्यक्सता में ये तीन दिन तक बैटक होगी और 182 उमेद्वारों का चैन किया जाएगा जिसको 6 और 7 को स्टेट पार्लामेंटरी बोल्ड के सामने रखा जाएगा उसके बाद हो सकता है कि 9 या 10 तारीक के आसपास केंद्रे पार्लामेंटरी बोल्ड की बैटक दि देखने मिल जाएगा बिलकुल और देखिए तमाम जो पड़ी अपडेट सामने रहे हैं उसके इसाब से अगर देखा जा तो आज उम्मीद ही लगा जा रही है कि 12 बज़े के आसपास जो है वो अलेक्शन कमिशन प्रस कॉन्फरेंस करेगा और उसके बार तमाम तारीकों क आईलान है वो हो जाएगा रुहिक बिल्कूल बिल्कुल आज इंतजार से बात का है कि गुजरात में तारीकों का इखा आयलान होगा इसके तयारीं बिल्कूल पूरी हो चुकी है माहौल बोट पहले सजना जो है वो शुरू हो गया था और आज सिर्फ और सिर्फ इंतजार इस बात का कि आपचार एक ऐलान क्या कुछ होता है तारीकों को लेकर हर एक दल, हर एक राज़ने दिख पार्टी इसके लिए पूरी तरीके से तयार है चाहे भारते जंदा पार्टी हो, चाहे आम आप भी पार्टी हो या फिर कॉंग्रेस हो लेकिन देखना होगा कि इस बार की तारीकों में एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया किन-किन चीज़ों को लेकर आगे बढ़ रहा है उनके सामने क्या कुछ परस्तिया थी क्योंकि पिछले कुछ वक्त से लगातार एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया की तमाम टीमे जो है वो गुजराफ पहुची हुई थी और वहाँ पर हर एक चीज़ पर माइनिटली उन्होंने काम किया है और अब जो गलतिया पिछली बार रही होगी या जो लूपोंस पिछली बार रही होगी या विवस्ताओं में जो कमी पिछली बार रही होगी उन तमाम चीज़ों को एड्रस करने के बाद Election Commission of India के सामने अब बड़ी चुनोती लेकिन इंतजार हर किसी का कि आखिर कब वो तारी के सामने आएंगी अब तक प्रणानमंती नरेंदर मोधी भी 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 थे अबिन केजनिवाल, भगवांत बान, कोंगर्स के तमाम जो स्टेक की काई के तमाम चैरे रही है यूपी की गोला, गोरखनात सीज़ पर भी वोटिंग हो रही है और देखें उप्चुनाव के 6 नमंबर को आएंगे बता दे, आदंपूर, हरियाना, मुकामा, बिहार, गोपालगंच, बिहार, मुन्नू, गोडे, तिलंगाना, गोला, कोकर, नाथ, उत्तर प्रदेश में, दामनगर, उडिशा, अनेरी इस्ट, माराश तो ये वो 7 विधान सबा सीटे हैं जहां पर उप्चुना हो रहा है फिलाल आपको जान कर दे कि मदान की जो प्रख्रिया है वो शुरू हो चुकी है तमाम जो तस्वीरे इन 6 राज्जुक की साथ विधान सबा सीटों से आ रही हैं वो लगतार हम आपको दिखा रही है तो आपको बता दे कि देखे, आज बाई एलेक्शन जो है वो लगतार हो रहा है और मदान की प्रख्रिया जो है वो शुरू हो चुकी है चुकी प्रख्रिया जो है। क्या लगता है इस तरीके की जबता सुझे निकाल देखिए बात नहीं है बोले बाबा के दरबार में सब एक समान कोई उंचा बड़ा नहीं कोई चोटा बड़ा नहीं उनके आखों नजरों में सब समान पिछली बार भी पिता जी जब हमारे साथ ते में साथ में पूजा आजात आपने कई बार अपिल की इस बार क्या अपिल करेंगे जनता से जो वोटिंग के लिए देखिए बस अर्विन गिरी जी का नाम बनाए रखना है बाबा बाकी बोले बाबा अपने आप कराएंगे गिरी जी अपने आप कराएंगे बाकी हम को आपको जो कर सकते हैं व एडी दफ्तर के बाहर सुरक्षा भी अब बढ़ा दी गई है। पर यह होगा कि आखिर हेमन सुरियन आज पहुचते हैं कि नहीं। और हमारे सम्वत आता आश्वीस हमारे साथ जोड़ चुके हैं और अधिक अब डेट के साथ आश्वीस जानकारी दे जुएगा कि हाला कि आरज 11 बजे एडी उनसे पूछताच करने जा रही है लेकिन खबर मिल रही है कि वो जा सकती है या पर नहीं। इसको लेकर अभी भी कुछ सही तरीके से कन्फार्म नहीं हो पाया है। जी बतादू कि जारखंड में एडी अपना लगतार दबिज बनाये हुआ और इसी बीच कल जारखंड के मुखमंत्री हेमन सोरेन को एडी द्वारा एक समन भेजा गया था जहां इस समन में आज 11 बजे एडी काल्याले पहुचकर उनसे पूछताच की जा रही थी। हाला कि जैसे ही समन मिला उसके बाद जारखंड के मुखमंत्री हेमन सोरेन ने कल देल रात अपने आवास पर विधायक दल की बैठक बोलाई और कहीं न कहीं जिस तरह उनका आरोख था कि विपक्ष द्वारा ये पूरी तरह से साजिस किया जा रहा है सरकार की छभी खराब करने का साथी साथ सरकार को अस्थिर करने का हाला कि मुखमंत्री हेमन सोरेन ने अपने 15 दारिक तक पूरा शीडियूल जो है वो बीजी रखा है तो साब तोर पर उन्होंने एक संचेत दिया है कि वो आज पूस्ताज के लिए डी कार्याले नहीं जाएंगे वहीं समन भेज जिस तरह ये मामले को लेकर विपक्ष भारतिय जंता पाटी पर आरोप लग रहा है उसको लेकर वो उगरांदोलन की भी संभना जताई जारे जिसको लेकर अब बलकुर आशीश और देखे जमकर विरोग भी हो रहा है अबर यहीं सामने आरी कि जितने भी तमाम कारे करता ह वो सब विरोध करने में लगे हुए है जी यह आपने सही का क्योंकि जिस तरह इस तरह के मुखमंति हिमन सोरेन को जैसा कि आरोप लग रहा है जारखन मुक्ति मुर्चा रहे है कि एक आदिवासी मुखमंत्री को परिशान किया जा रहा है लगतार सरकार को अस्तिर करने का जो यह आरोप है वो भारतिय जंता पाटी पर लग रहा है इसी को लेकर अब जारखन मुक्ति मुर्चा की ओर से सभी 24 जीले के कारेकरता और नेता जो है वो मोरावादी मैदान में एक जूट हो रहे हैं और समाहना जताई जारी के उनका उग रांदोलन जो है वो इडी कार है यह भारतिय जंतापाटी के परेटेस कार्याले में होगा जिसको लेकर शुर्ग्षा जो है वो पूरी तरह से बढ़ा दी गई है तो राजी सरकार जौ वह बीपक्ष पर आरोप लगायी है तो बिपक्ष भी इस्को लेकर पूरी तरह से रणीती त्यार करी कि की तरह रा नौंबर से तेरा नौंबर तक जार्खन के तमाम 24 प्रखंडों में वहां से उग्रांदोलन करेगी साथी साथ 19 से 23 तारीक तक अब राजी सरकार की भष्टाचार के मुद्दे को लेकर अब तमाम जीले के उपायुक कर्याले के पास भी विपक्ष जो है वो सरकार की भष्ट बिल्कुल राजवेस और देखे और खबर ये भी रही है और जिस तरीके से जिस तरीके से आप देखे समन किया गया एंफोस्मेंट डारेक्ट लेट को समन किया गया उसको लेकर आज एक बड़ा शक्ति प्रदर्शन भी जेमें करने वाली है राची में हला बोल की तैयारी बिल्कुल पूरी कर चुकी है जेमेंट और ये एक बड़े शक्ति प्रदर्शन के तौर पर देखा जा रहा है तमाम जिला प्रमुग तमाम इकाया इस रैली में शामिल होने आएंगी ये इस वक्त की बड़ी खबर भी है और कहीं खारकंट से जुड़ी क्योंकि 11 बजे ए देनन दिखाना चाहती है आशीश अमरसाथ बने हुए आशीश एक तरफ 11 बजे इदी का समन दूसरी तरफ हला बोल राची में तयारिया कितनी हला बोल की जी लगतार जिस तरह समन भेजा गया था मुकमंतरी हिमन सोर इनको तो कल ही से ही जारखन मुक्ति मोर्चा के तमाम बड़े नेता जो है वो खुलकर ये बाते सामने नहीं रख रहे हैं पर कहीं न कहीं जिस ये पूरी तरह से जो ये मामला आ रहा है जो बीपी जीपी पर आरोप लग रहा है उसका वो अंदोलन करेंगे अगर अंदोलन करके बीजेपी कारयाले हो या एडी कारयाले सभी जगाओं पर ये लोग वीरोत परदसन भी कर सकते हैं ये समवाना पर इट समाब से लेंगे बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी देनी के लिए आगे बढ़ते रुकरते एक बड़ी कबर का और बात होगी अब प्रदूशन की दिल्ली की हवा में जहर गुला हुआ है दिल्ली अंसियार में प्रदूशन का कहर लगातार देखा जा रहा है द लोग इसी जहरिली हवा में इसास लेने को भी मजबूर है पूरे दिल्ली असियार गैस ट्रेंबर में इस वक्त अद्दील उचकी है और देखिए दिल्ली में एक वाई कलेवल 800 के सर को पार कर चुका है रोईत हमारे साथ बने हुए है रोईत गंबीर शेड़े में इस वक्त अगर दिल्ली की बात की जाए तो चाहे आईटी हो आनंदवियार हो जांगिरपुरी हो नरेला हो ये वो इलाके है जो हमेशा से प्रदूश इत्रा हैं लेकिन हम नॉड़ा में है और तस्वीर हम दिखाएंगे कि आखिर किस तरीके से स्मॉक की चादर पूरे स्वीरों के जरीए नॉड़ा वो शहर जो कि देश के टॉप टेन चेहरों में सबसे प्रदूशित में दूसरे स्थान पर था दिवाली के बाद से हाला कि नॉड़ा डेवलप्मेंट अथारिटी तमाम चीज़ों को लेकर अपनी बात कर रही है इस माहौल को आप देखिए और समझे कि कितनी परशानी उन लोग को होगी जिनको दमा होगा अस्तमा होगा और जिने नहीं भी होगा क्योंकि मैं खुद यहाँ पर खड़ा हुआ आप यहाँ पर अगर लंबी सास लेंगे तो आपको खासी का एसास होगा क्योंकि यहाँ पर माइक्रो माइक्रो साइस क कर काई ना कही पॉल्यूशन के इस हवा में मिले हुए नजर आ रहे हैं इसमें सल्फर का सल्फर का लेवल काफी जादा है नाइट्रोक्स का लेवल काफी जादा है अलाकि नौइडा अथॉरिटी हर बार ये दावे खर रही है कि अलग अलग जगाओं पर हम स्प्रिंकलर सिल्सला अब शुरू हो चुका है लेकिन अब चुनौती यही है कि आखिर अब सरकार ऐसा कौन सा कदम उठाए कि ये जो प्रदूशन की समस्या है इसका निजात हूँ इस समस्या का समधान हूँ प्रिवेंशन इस बेटर देन क्योर देखिए आज परस्तिया इतिक खराब है आज अगर आप कुछ करने जाएंगे तो आज की परस्तितियों से आप बच नहीं सकते है इसके लिए लंबी तयारिया पहले से करनी होती है ये बात दिल्ली और NCR के लोग बहुत बहुतर तरी सफर करते हैं तो उसमें भी आपको काफी दिक्कत होंगी तस्वीर अपने आप बया करने के लिए काफी है दिल्ली NCR में लगातार बात कहीं जाती है स्मॉक तावर्श की लेकिन परस्तिया बच से बत्तर लगातार हो रही है जानकारी है और सबसे बड़ी बात भी है कि जाए खासकर सुबा के वक्त जब सनलाइट बहुत जादा नहीं होती उस वक्त जब आप निकलेंगे तो आप फेस मास का इस्तिमाल करें आप चश्मा लगाकर बाहर निकले क्योंकि बहुत माइक्रोकन है और इसमें अगर नाइट्रोक्स का लेवल अगर इसमें सेलफर का लेवल बहुत जादा हो जाता है तो आपको आपको सास लेने में थोड़ी दिक्कत होती होगी और अब परसित्या वैसी हैं लेकिन और इसका कहना है कि हम लोग काम कर रहे हैं रिजल्ट कब तक आएगा सच्छन ये बड़ी बाद है बिल्कुल और रोहित देखे अबीदे दिनी एक हबर सामने आई थी कि नौलजा में जो प्राने वहन है उनका रेजिस्ट्रेशन रद कर दिया गया आल्टियों की तरफ से अलग कि ये बताया गया था ये कदम उठाया गया क्या अधेश था दिल्ली अंसियार में इस तरीक तो आप रात के वक्त आप देखे ग्राब ग्राब के तमाम गाइडलाइन डेली में उतारे जा चुके हैं कंस्ट्रक्शन पर कंस्ट्रक्शन जिसमें बहुत धूल उड़ती है उसको पूरी तरीके से बंद दिल्ली सरकार ने किया है लेकिन नौइडा में भी इस तरह की प तो आप समझे कितनी परिशानी होगी उन लोगों के लिए हाला कि सियासदान लगातार इस मुद्दे पर हर साल सियासद करते हैं लेकिन यह लेकिन रोगों को अपना ध्यान आपको रखना है जब आप घरों से बाहर निकलेंगे तो मास्क का इस्तेमाल करें क्यूंकि आपक साज़ा करने के लिए आगी रोग करते हैं बड़ी ख़बर सामने आ रही है फियो के पर प्रहार को तयार है इंजिन अर्मी चिनार कॉर्प के कमांजर का बड़ा खुला सा यह हुआ है किलिकर पाकिस्तान में अब की बार फैराएंगे तरंगा सरकार के आदेश का इंतजार है सेना का प्रहार जीहां आपको जानकारी दे कि चिनार कॉपस ने इस बात का खिर किया है कि हमें सिर्फ सरकार के आदेश की जरूरत है हम तैयार है पूरी तरीके से हमला करने के लिए सेना तैयार इस बार पियोके पार ओर्डर का इंतजार पाक पर फ्रहार तैयार है प्लान पियोके से भागेगा पाकिस्तान पियोके में पाकिस्तान के बाप के निशान अब मिटने वाले हैं पाकिस्तानी सेना के जुल्मों सितम का अंध होने वाला है पियोके गिलगिट बाल्टिस्तान में पाकिस्तानी सेना की क्रूरता के खिलाब वहां के लोग पहले से आज़ादी के नारे बुलंद कर रहे हैं लेकिन बाजवा की बैड आर्मी के आगे उनकी आवाज तूती में नकार खाने की तरह दब कर रह जाती थी मगर अब प्योके में रह रहे हैं लोगों को हिंद के बीर जवानों का साथ मिल गया है भारती सेना ने प्योके में तिरंगा फैरा कर पाकिस्तान के अत्याचारों का हमेशा हमेशा के लिए अंत करने का ब्लू प्रिंट तैयार कर लिया है चिनार कॉर्प्स के कमांडर लेटिनेंट जनरल एडियस ओजला ने कहा कि भारती सेना पूरी तरह से तैयार है जिस दिन सरकार का आदेश मिलेगा प्योके और गिलगिट बाल्टिस्तान से पाकिस्तान की सेना को मार भगाया जाएगा रेडिनेस और डिफेंस प्रिपेडनेस आज जो है बहुत ही अच्छे लेवल की उपर है और अगर कभी कोई कारण या कोई ऐसा मौका मिलता है जहां पर हमार को इसको अजमाने की जुरूरत पड़े तो आप एक अलग प्रभाव जो है इसका देखेंगे सेना के शोर दिवस में श्रीनगर आये रक्षा मंत्री राजना सिंग ने हुंकार भरते हुए याद दिलाया था कि भारत ने उत्तर की ओर चलना शुरू कर दिया है लेकिन ये यात्रा तब पूरी होगी जब 22 परवरी 1994 को संसद में सरु सम्मती से पारित प्रस्ताव पर भारत अमल करेगा उन्होंने कहा कि सही मायने में अमल उस दिन होगा जब गिलगिट पाल्टिस्तान पहुँचकर भारती सेना वहां तिरंगा फैराएगी और चले इसे के साथ यहां वक्त होगा है एक छोटे से ब्रेक का